तुछ स्टुडेंस बीए फर्स्ट्र एड्डूकेशन सेकेंड यानि सिच्छा सास्त्र दुदिय पेपर की प्लास में आज मैं आपको टॉपिक मुस्लिम कालीन सिच्छा यानि मुस्लिम सिच्छा के भाग चार के से बताने जारे हूँ तक पेपिए। अर्च Ohhh आज हम मुस्लिम सिच्छा का पार्ट बाल दीशना के पार्ट आम आगाँ को मुस्लिम इस सिच्छे समीन को परसवाख़ान से जिंदाएवार्ग्या सेनी सिच्छा की। मक्तब प्राठ्मी सिच्छा के वियाति करते थे और मदर्शा उच्छी सिच्छा के केंद्रों को आज मैं इल्की प्रॉपर मीनिंग आप Sigurd आपको समयал हुआ सब्सक्राठ्मी का केंद्र करते थे जैसा कि मैंने पहले बताया हुँ था और मक्तब राया मस्जदों के परशर में ही सचालित हूद थी जो मस्जद होती थी मस्जद के अंदर ही जो है मक्तब हुआ करते थे जहां पर बालकों और बालकाओं को प्राथमी सिच्छा दी जाती थी दोनों को ही अनिवारी रूप से प्राथमी सिच्छा प्रदान की जात और कुतुब का अर्थ क्या होता है कुतुब का अर्थ भी किताब ही होता है कुतुब का अर्थ वैस्तान है जहां पर क्या किया जाता है पढ़ना वार लिखना सिखाया जाता है चुकि मस्जिद में ही संचालित हुआ करते थे और वैस्तान जहां पर पढ़ना लिखाया सिखा जाता था मकतब के नाम से जाना जाने लगा मकतब क्या हुआ करते थे में मकतब वैस्तान प्रात्म क्या किया जाता था किदाब के रूप में कुरान सरीथ जो होते थे इसके दर्शन होते थे इस लिए इस इस्थान को मक्तब के नाम से जाना जाने लगा जहां पर बालपों को अनिवारे रूप से प्राथमिक सिच्छा सुलब कराई जाती थी अब हम बात करते हैं मदर्शा की इसके विशंवे भी बहले बता चुकी हूं मदर्शा क्या हुआ करते थे मदर्श सब्से बना हुआ है और दरश का रथ होता है भाषढ देना आप याद करिया जब मैंने आपको सिच्छा के इंदर थे मधर्शा और यहां पर बहां सड के द्वारा ही छात्रों को ग्यान प्र घ्रता ता तो और ज्ञान प्रदान करने का कार मौलवी या जिसे हम सिच्छा भी कह सकते हैं वो कि आप करते थे ओके आप बात करते हैं हम बिस्मिल्ला संसकार की व्यादिक काल में आपने संसकार पढ़ा था उपनयान संसकार जहां से सुच्छा प्रारम्भ होती थी झूझम भी एकाल में कौन सा संसकार पढ़ा हुए थी याद करिए आप है जिसलिम से निवागन होती थी जिस तरह से वैदिकाल और बादिकाल में हुआ जाती थी तो मगतब में यानि मकतब में प्रवेश के समय एक छोटी सी रस्म निभाई जाती थी और इस रस्म के द्वारा जो है बालग को मकतब में प्रवेश दिया जाता था लगभग चार वर्ष की आयू के पश्चार जब जाता था तो उसे मकतब में प्रवेश करने के दोरान एक छोटी सी रस्म निभाणी होती थी जिसमें वह अपने गुरू या मौलवी या अध्यापक कुछ भी कह सकते हैं वैसे मुस्लिम काल में उसे मौलवी के नाम से जाना जाता था तो मैंने बता इसलिए दिया तकि हमने कुरान सरीफ की आयतों को पढ़ता था और उसे दोहराने के लिए कहता था अगर बालक दोहरा लेता था तो ठीक अगर नहीं दोहरा पाता था तो उसका बिस्मिल्ला कह देना ही पर्यार्त माना जाता था इसलिए इसको बिस्मिल्ला संसकार कहा जाता है और बिस्मिल्ल इस तरह से उसकी प्राथिमी सिच्छा शुरू हो जाती थी बिस्मिल्मिल्ला संस्कार के पस्षातों के इसे पर दिंद ग्याद के अब नेक्स ये लास्ट मारा ठापिक यह इवं दोस्त की बात करते हैं जैसा कि पिछले दो चाप्टर में भी मैंने आपको बताया वैदिकाल में बादिकाल में भी कि आप इसके गुड़ एवं दोश का कंक्लूजन खुद निकालेंगे खुद निसकर्ष निकालेंगे पूरा चाप्टर पढ़ने के बाद कि इसके गुड़ों को किन स्रेडी में रखा जाता है और इन चीजों को दोश्टों की स्टेडी में रखा जा सकता है ओके फिर भी मैं थोड़े बहुत आपको हिंट देना चाहूंगी तो सबसे पहले बात कर लेते हैं मुस्लिम कालीन सिच्छा के गुड़ क्या थे सबसे पहला बुड़ क्या था अनिवारेवमनिशुर के सिच्छा क्या मैंने इसके विश्र में आपको नहीं बताया है मैंने आपको अनिवारेवमनिशुर के सिच्छा के लिश्र में बताया है राज्य के नियंद्रण के विश्र में बताया है इसके साथ ही साथ अध्याप आपकों का या मॉल्वी का गुरुओं का कह सकते हैं उनका सर्वोचिस्थान के विशह में भी बताया है तो यह कुछछ क्या हो सकते हैं इसके गुण मो सकते हैं यह इसके हो गाया वोगै कि इसी तरह आप और भी जब पूरा चैप्टर अच्छे से पढ़ेंगे तो और भी इसके बुड़ों के विशह में जानकारी ताथ करोगे, इसमें और क्या-क्या गुण निकल सकते हैं, मैंने यह कारी चाहूं तो मैं आपको बता भी सकती हूं पूरा, लेकिन मैंने इसलिए दिया है, क्योंकि इसको आप खुद करेंगे, पूरा चैप्टर का अनलि पूरुसकार के विशह में भी था, साथ ही साथ इसमें अन्यभी चीज़ें संगले थी, जैसे विशिस्तु सिच्छा है, अब दोशों की बात कर लें, तो दोस्त में सबसे पहला दोस्तों यही निकल पर आता है, जो मैंने स्टार्टिंग में बताया था आपको, इसलाम धर कश्मक अनुशासन, यह सारे पॉइंट के विश्म मों नहीं बता चुकी हूँ, नहीं बता चुकी हूँ, तो यही निकी गोरवा दोस्तर निकालाते हैं, आप मैंने कहीं अलग से बताए आपको, नहीं बताया हैं, जो चैप्लर मैंने पढ़ाया है, चार पार्ट नहीं मेरे अपाडिंग आप इतना करने में सच्छम हो कि आप उसके गुडवा दोशों को अलग-अलग पॉइंट आउट कर सकते हों तो मैं गुडवा दोशों की बात करूँगी आपको एड लीस्ट फाइव तो इसको्स पंड आप उसको करने आप करने हैं और दोशों के बात करें तो पांच दोश आपको यहां फर प्रपेरर करने हैं इधे अपतो लमने य600 पना रह कोपी बना रह नूट तेयार कर रहे हूं तो उसमें आप इसको गुड़ और दोश को पी जरूर लिखे मैंने बता दिया है आप बस उसको कनवर्ट करना है आपको जो पॉइंट पता है उनको आपको डीटेल में कनवर्ट करना है तो आई हो कितना आप कर लोगे इसी के साथ साथ आपका मुस्लिम सिच्छा जो है वो समाथ हो गया अब हम आगे बढ़ेंगे लेक्स टॉपिक के